Hello friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे इंडक्शन Motor के No Load Current और Full Load Current के बारे में। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया था कि इंडक्शन Motor का No Load Current और Full Load Current का इंपॉर्टेंस क्या होता है, यानी कि जब आप प्रैक्टिकली इंडस्ट्रीज में वर्क करने जाते हैं तो Motor के Full Load Current का सिग्निफिकेंस क्या होता है, क्यों इतनी इंपॉर्टेंस Motor के Full Load Current को दी जाती है, और Motor का खासकर जो No Load Current है तो इंडस्ट्रीज में क्या Motor का No Load Current का भी कहीं यूज होता है, ये सब आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको मतलब बता देता हूं कि Motor का No Load Current और Motor का Full Load Current का मतलब क्या होता है। मान लीजिए मेरे पास एक Motor है और उस Motor से मैं बेल्ट कन्वेयर को रन कर रहा हूं, यानी कि मेरी जो Motor है उससे बेल्ट कन्वेयर कनेक्टेड है और Motor उस बेल्ट कन्वेयर को चलाती है। अब अगर मैं इस Motor को उस बेल्ट कन्वेयर से अलग कर देता हूं और सिर्फ Motor को चलाता हूं, तो अब Motor जो करंट ड्रॉ करेगी उसको हम No Load Current कहेंगे। इसका मतलब यह है कि आपकी Motor अभी किसी लोड से कनेक्टेड नहीं है, इसीलिए आपकी Motor अब जो करंट ड्रॉ कर रही है उसको No Load Current कहा जाता है, क्योंकि अब आपकी Motor सिर्फ खुद रन हो रही है, किसी लोड को वो रन नहीं कर रही। इस कंडीशन को नो लोड कंडीशन कहा जाता है और इस कंडीशन में Motor जो करंट ड्रॉ करती है उसको No Load Current कहा जाता है। अब दोस्तों बात आती है कि फिर Motor का Full Load Current हम किसे कहते हैं। तो देखिए, Motor के Full Load Current का मतलब ये है कि कोई भी Motor मैक्सिमम कितने लोड को ड्राइव कर सकती है। इसका मतलब ये है कि हर Motor की एक कैपेसिटी होती है कि उस Motor पर आप कितना लोड दे सकते हैं। तो एक Motor मैक्सिमम कितना लोड ले सकती है, एक Motor मैक्सिमम कितने लोड को घुमा सकती है, उसको Motor का Full Load Current कहा जाता है। मान लीजिए एक Motor है जिसकी कैपेसिटी है 10 एचपी, 10 हॉर्स पावर की एक Motor है। वो Motor जब 10 हॉर्स पावर फुल कैपेसिटी पर चलेगी तो उस कंडीशन में वो जितना करंट ड्रॉ करेगी उस करंट को Motor का Full Load Current हम लोग कहेंगे, क्योंकि जब Motor अपने फुल कैपेसिटी पर चलती है, अपने मैक्सिमम कैपेसिटी पर चलती है, उस केस में Motor जो मैक्सिमम करंट ले सकती है, जिससे ज़्यादा करंट लेने पर Motor की वाइंडिंग डैमेज हो सकती है, उस करंट को हम लोग Motor का Full Load Current कहते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि इंडस्ट्रीज में Motor के Full Load Current और No Load Current की इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों हम हमेशा Full Load Current और खासकर No Load Current की बात करते हैं। तो देखिए, इंडस्ट्रीज में जितने भी रिले होते हैं उन सभी रिले की हम जो सेटिंग करते हैं वो Motor के Full Load Current के हिसाब से की जाती है। जब भी अगर कोई आपसे ये पूछे कि आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि किसी भी ओवरलोड रिले की सेटिंग आपको कितने पर रखनी है, तो उसका जवाब ये होगा कि सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि Motor का Full Load Current कितना है। बहुत सारी इंडस्ट्रीज में रिले की जो सेटिंग होती है ये Full Load Current पर ही रखी जाती है, यानी कि अगर मान लीजिए Motor का Full Load Current 20 एम्पियर है तो बहुत सारी जगह 20 एम्पियर पर ही हम सेटिंग रखते हैं। बहुत सारी एप्लीकेशंस ऐसी होती है जहां पर 80% ऑफ Full Load Current पर सेटिंग की जाती है, यानी कि अगर आपकी Motor का Full Load Current 20 एम्पियर है तो 20 एम्पियर का 80% जितना होता है उस पर हम रिले की सेटिंग करेंगे। लेकिन ये सब कुछ डिसाइड इस चीज़ पर होगा कि आपके Motor का Full Load Current कितना है। इसीलिए किसी भी इंडस्ट्रीज में जब भी आप स्विच गियर का सिलेक्शन करेंगे, जब भी आप रिले की सेटिंग करेंगे, तो इस बात को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है कि Motor का FullLoadCurrent कितना है। इसीलिए इंडस्ट्रीज में Motor के FullLoadCurrent की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है। अब दोस्तों आपके माइंड में सवाल ये आएगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि Motor का FullLoadCurrent कितना है। तो देखिए, Motor की जो नेम प्लेट होती है, नेम प्लेट पर Motor का FullLoadCurrent लिखा हुआ होता है। तो आप Motor के नेम प्लेट पर देखकर भी ये देख सकते हैं कि Motor का FullLoadCurrent कितना है, या तो फिर Motor की जो किलोवाट रेटिंग है उससे आप Motor का FullLoadCurrent खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो किलोवाट रेटिंग से Motor का FullLoadCurrent कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ये अगर आपको सीखना हो तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा। वहां मैंने ये कैलकुलेट करके दिखाया है कि शॉर्टकट मेथड से कैसे आप किलोवाट से Motor का FullLoadCurrent खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है Motor के No Load Current की क्या इंपॉर्टेंस है। तो देखिए, इंडस्ट्रीज में जब भी Motor जल जाती है, जब भी Motor अर्थ हो जाती है, तो Motor को रीवाइंडिंग के लिए भेजा जाता है। यानी कि आपके Motor का जो वाइंडिंग इंसुलेशन है ये किसी रीजन से अगर फेल हो गया है, Motor का वाइंडिंग इंसुलेशन अगर जल गया है, तो उस केस में Motor को रीवाइंडिंग के लिए आपको भेजना पड़ता है। अब जब भी Motor रीवाइंडिंग होकर वापस आती है तो आप डायरेक्ट उस Motor को इंडस्ट्रीज में यूज नहीं करते। सबसे पहले आप इंडस्ट्री के जो वर्कशॉप होते हैं उस वर्कशॉप में उस Motor का नो लोड ट्रायल लेते हैं। देखिए, वर्कशॉप में कोई लोड तो अवेलेबल है नहीं। अगर आपकी जो Motor जली है, मान लीजिए वो Motor एक बेल्ट कन्वेयर को रन करती थी, अब हमारी इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप में बेल्ट कन्वेयर तो है नहीं कि हम उस Motor को बेल्ट कन्वेयर में चलाकर उसका ट्रायल ले सकें। तो इसीलिए कोई भी Motor जब रीवाइंडिंग होकर आती है तो उसका नो लोड ट्रायल लिया जाता है और ये लेना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप किसी Motor का नो लोड ट्रायल लेते हैं, यानी कि नो लोड कंडीशन में जब भी आप किसी Motor को चलाते हैं, तब इस बात की चेकिंग की जाती है, इस चीज़ को मॉनिटर किया जाता है कि आपकी Motor नो लोड कंडीशन में बैलेंस करंट ले रही है कि नहीं ले रही। अगर Motor नो लोड कंडीशन में तीनों फेज में बैलेंस करंट लेती है, यानी कि Motor का No Load Current तीनों फेज में अगर बैलेंस रहता है, तो इसका मतलब ये है कि आपकी Motor की रीवाइंडिंग अच्छी तरीके से हुई है, आपकी Motor अभी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के लिए रेडी है। इसके अलावा एक चीज़ और ध्यान में रखनी चाहिए कि Motor का जब आप नो लोड ट्रायल लेंगे तो Motor का जो No Load Current होता है ये FullLoadCurrent का लगभग वन थर्ड होता है। तो अगर आपकी Motor नो लोड कंडीशन में जो करंट ड्रॉ कर रही है, जिसे हम No Load Current कहते हैं, वो अगर Motor के FullLoadCurrent का लगभग वन थर्ड के अराउंड आता है, तो इसका मतलब ये है कि आपकी Motor हेल्दी है, अब आपकी Motor किसी भी इलेक्ट्रिकल एप्लीकेशन के लिए तैयार है। तो दोस्तों इस तरीके से इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो Motor का No Load Current और Motor का FullLoadCurrent, इन दोनों का बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है, इसीलिए आज का ये वीडियो बनाना ज़रूरी था। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव हुई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.